दोस्तों, अगर आप YouTube, Facebook, Instagram या किसी भी Website पर विजिट करेंगे तो वहाँ पर आपको AI से रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक देखने को मिल जाएंगे। तो AI का इतना ज़्यादा हल्ला क्यों हो रहा है? तो उसका सिंपल सा रीज़न यही है कि AI की मदद से हम अपने काम को काफ़ी आसान बना सकते हैं। जिस काम को करने में हमें घंटों लग सकते हैं, AI उसी काम को कुछ ही सेकंड्स के भीतर कर सकता है। तो आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आया हूँ एक ऐसा PDF एडिटिंग सॉफ्टवेयर जिसकी मदद से आप अपनी PDF से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। साथ ही इसमें आपको AI फीचर भी मिल जाता है जिसकी मदद से आप अपनी PDF को समराइज़ कर सकते हैं, रीराइट कर सकते हैं, PDF से चैट कर सकते हैं, बाकी PDF से रिलेटेड किसी भी तरह के क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं किस तरह आप इस सॉफ्टवेयर का यूज़ करेंगे। तो दोस्तों, इस सॉफ्टवेयर का नाम है UPDF। UPDF का लिंक आपको मिल जाएगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में। आप उस लिंक पर क्लिक करके इस सॉफ्टवेयर को आसानी से डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। बाकी जब आप इस सॉफ्टवेयर को स्टार्ट करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आप यहाँ से अपनी PDF फाइल को ओपन कर सकते हैं। तो अभी हम सीखने वाले हैं UPDF के AI टूल्स का यूज़ करना। तो सबसे पहले हम यहाँ पर अपनी PDF फाइल को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के लिए आप यहाँ ओपन फाइल पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप अपनी PDF फाइल को सिलेक्ट करेंगे, ओपन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपकी जो PDF फाइल है ये ओपन हो जाएगी। अगर आप नेक्स्ट या प्रीवियस पेज को देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ये एरो मिल जाते हैं। इन एरो की मदद से आप अपना नेक्स्ट पेज या प्रीवियस पेज देख सकते हैं कि आपके सभी पेजेस में क्या कंटेंट लिखा हुआ है। ठीक है, इसके बाद इस साइड आपको UPDF का AI टूल मिलता है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर UPDF का AI टूल आपके सामने आ जाएगा। बाकी अगर आप अपनी PDF से रिलेटेड किसी भी तरह का काम करना चाहते हैं, जैसे कि इस PDF को अगर आप समराइज़ करना चाहते हैं, रीराइट करना चाहते हैं, PDF से चैट करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको आना है आस्क PDF वाले सेक्शन में और इसके बाद आप यहाँ गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देंगे। तो अभी आपकी जो PDF फाइल है ये UPDF के क्लाउड में स्टोर होगी। बाकी आप चाहें तो क्लाउड से फाइल को रिमूव भी कर सकते हैं अपना काम पूरा होने के बाद। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, जैसे ही मैंने गेट स्टार्टेड पे क्लिक किया, यहाँ पर जो हमारी PDF फाइल है वो समराइज होने लगी है। तो पहले सेक्शन में हमने ways to earn money online के बारे में बताया है। इसके बाद सेक्शन टू में हमने फ्रीलांसिंग के बारे में बताया है। सेक्शन थ्री में हमने YouTube पर ग्रो होने की स्ट्रेटजी डिस्कस की है। इसके बाद यहाँ पर अदर क्वेश्चन भी आप पूछ सकते हैं AI से, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है what are some popular method to earn money online.
आप चाहें तो इस क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। आपको पूछने के लिए क्या करना है, सिंपली इस क्वेश्चन को यहाँ से कॉपी करना है, यहाँ पर पेस्ट कर देना है, एंटर बटन दबाना है। तो अभी जो एआई है वो आपके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पर जो आंसर है उसे जनरेट कर देगा कि क्या-क्या तरीके हो सकते हैं अर्न मनी ऑनलाइन के, ठीक है। तो यहाँ पर वो सारे मेथड आपको मिल जाएंगे। बाकी अगर आपको YouTube से रिलेटेड किसी भी तरह का क्वेश्चन पूछना है तो आप YouTube से भी रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये तीसरा क्वेश्चन है, मैं इसी को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और इसे मैं यहाँ पर पेस्ट करूँगा, एंटर बटन दबाऊँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे जो UPDF का AI टूल है वो यहाँ पर आंसर जनरेट करके हमें दे देगा। तो कुछ इस तरह से आप अपनी PDF से रिलेटेड किसी भी तरह के क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। बाकी यहाँ पर इसको हम जनरेट होने देते हैं। जनरेट होने के बाद हम मैनुअली यहाँ पर कुछ और क्वेश्चन भी टाइप करके देखेंगे, ठीक है। तो कुछ इस तरह का इसने यहाँ पर स्ट्रैटेजी बता दी है कि किस तरह आप YouTube पर सक्सेसफुली ग्रो हो सकते हैं और जल्दी हो सकते हैं। इसके बाद हम लिखते हैं यहाँ पर बेस्ट कैमरा फॉर YouTube, ठीक है। अभी देखते हैं कि ये क्या जवाब देता है, बेस्ट कैमरा फॉर YouTube। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इसने आंसर जनरेट कर दिया है और आपके कैमरा में क्या-क्या खासियत होनी चाहिए वो सब कुछ यहाँ पर इसने बताया है। इसके बाद यहाँ पर इसने कुछ कैमरा भी सजेस्ट किए हैं, जैसे कि एम फिफ्टी मार्क टू है कैनन का, सोनी जेड वी वन है, इसके बाद पैनासोनिक का भी कैमरा है, गो प्रो हीरो नाइन भी है। तो ये सभी कैमरा इसने हमें सजेस्ट किया है। बाकी आप चाहें तो इससे और भी कैमरा चॉइस ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको चैट जीपीटी जैसा ही एक AI टूल मिलता है, आपको सिंपली यहाँ चैट पे क्लिक करना है। इसके बाद आप UPDF से जो भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं वो सारे क्वेश्चन आप यहाँ से पूछ सकते हैं। जैसे कि मान के चलिए मुझे वीलुकअप सीखना है, तो मैं यहाँ पर क्या टाइप करूँगा, how to use VLOOKUP in Excel, ठीक है। ये मैंने टाइप किया how to use VLOOKUP in Excel, enter button दबाएंगे तो अभी आप देखेंगे वीलुकअप को यूज़ करने के वो सारे तरीके आपको यहाँ पर मिल जाएंगे कि किस तरह आप वीलुकअप को यूज़ कर सकते हैं। बाकी चैट सेक्शन में आने के बाद आप यहाँ पर अपनी किसी भी तरह की प्रॉब्लम को डिस्कस कर सकते हैं। होप आपको UPDF का AI टूल समझ में आया होगा। इसके बाद यहाँ पर आपको UPDF और भी बहुत सारे टूल प्रोवाइड करता है, जैसे कि यहाँ पेज टूल दिया गया है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपनी PDF में वाटरमार्क सेट कर सकते हैं, बैकग्राउंड चेंज करना चाहें तो बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, हेडर फुटर इंसर्ट करना है तो आप यहाँ से हेडर फुटर भी इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मान के चलिए हम वाटरमार्क सेट करना चाहते हैं तो मैंने यहाँ वाटरमार्क पे क्लिक किया, ऐड पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से टेक्स्ट, इमेज या PDF का वाटरमार्क लगा सकते हैं। जैसे कि मान के चलिए हम टेक्स्ट का वाटरमार्क लगाना चाहते हैं तो हमने टेक्स्ट पे क्लिक किया।
इसके बाद आप यहाँ पर जो अपना टेक्स्ट है उसे मेंशन करेंगे। इसके बाद टेक्स्ट से रिलेटेड आप यहाँ पर जो सेटिंग है वो सारी सेटिंग कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको फ़ॉन्ट का स्टाइल चेंज करना है तो आप यहाँ से फ़ॉन्ट का स्टाइल चेंज कर सकते हैं। अंडरलाइन करना चाहें तो अंडरलाइन कर सकते हैं। उसका जो फ़ॉन्ट का कलर है वो आपको चेंज करना है तो आप यहाँ से फ़ॉन्ट का कलर भी चेंज कर सकते हैं। इसके बाद जो वाटरमार्क का रेशो है उसे अगर आप इंक्रीज़ करना चाहें तो आप यहाँ से इंक्रीज़ कर सकते हैं। बाकी डिक्रीज़ करना चाहें तो डिक्रीज़ भी कर सकते हैं। वाटरमार्क लाइट रखना है या डार्क रखना है उसे आप यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ओपेसिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पर वाटरमार्क किस तरह से सेट करना चाहते हैं वो सारी सेटिंग आपको यहाँ पर मिल जाती है। बाकी मैं यहाँ पर सिंगल वाटरमार्क लगाना चाहता हूँ अपनी पीडीएफ में, तो इसके लिए मैं यहाँ पर सिंगल पे क्लिक करूँगा। स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर अगर आप वाटरमार्क को रोटेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर रोटेशन के भी ऑप्शन दिए गए हैं, आप इन सभी ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। काम पूरा होने के बाद आप सिंपली यहाँ सेव पे क्लिक कर देंगे तो अभी आप देखेंगे जो आपकी इस पीडीएफ में जितने भी पेजेस हैं सभी पेजेस में वाटरमार्क सेट हो चुका है। बाकी अगर आपको बैकग्राउंड चेंज करना है तो आप आसानी से बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं। बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आप यहाँ बैकग्राउंड पे क्लिक करिए, ऐड पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आप यहाँ जो भी कलर, कलर रखना चाहते हैं बैकग्राउंड चेंजिंग का, वो कलर आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। बैकग्राउंड को लाइट रखना है, डार्क रखना है, आप उसे यहाँ से सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसे लाइट रखना चाहता हूँ तो मैंने इसे लाइट कर दिया है, ठीक है। काम पूरा होने के बाद आपको सेव पे क्लिक करना है। इसके बाद अगर आप अपनी पीडीएफ फाइल के पेजेस को crop करना चाहते हैं तो इसके लिए आप यहाँ crop पेजेस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जो पेजेस हैं इसके कोने पर आप देखेंगे यहाँ पर ये डॉट डॉट बन के आ चुके हैं। इन डॉट्स की मदद से आप अपनी पीडीएफ फाइल के पेजेस को आसानी से crop कर सकते हैं। आपको सिंपली अपने माउस का लेफ्ट बटन दबा के रखना है, जहाँ तक भी आपको क्रॉपिंग करनी है आप वहाँ तक क्रॉपिंग करिए। क्रॉपिंग पूरी होने के बाद आप सिंपली यहाँ crop पे क्लिक कर देंगे तो अभी आप देखेंगे जो पेज हमने सिलेक्ट किया था वो पेज यहाँ पर crop होके आ चुका है। बाकी अगर आप अपनी पीडीएफ फाइल के पेजेस को अरेंज करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको ऑर्गेनाइज पेजेस पे क्लिक करना है। इसके बाद आप अपनी पीडीएफ फाइल के पेजेस को आसानी से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर जो पहला पेज है, मान के चलिए हम इसे तीसरे नंबर पे रखना चाहते हैं तो हम इसे ड्रैग करके कुछ इस तरीके से लाएंगे। बाकी लास्ट में रखना है तो आप नीचे भी ले जाएंगे और ड्रैग करके आप इसे छोड़ देंगे तो अभी आप देखेंगे जो हमारा पहला पेज था वो लास्ट में आ चुका है। बाकी अगर आप इसे पहले रखना चाहें तो पहले भी रख सकते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप अपने पेजेस को अरेंज कर सकते हैं। बाकी अगर आप किसी भी पेज को रिप्लेस करना चाहते हैं किसी दूसरे पेज से तो आप यहाँ से रिप्लेस भी कर सकते हैं। बाकी अगर आप किसी पेज को रिमूव करना चाहते हैं, डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से अपने पेज को डिलीट भी कर सकते हैं। पेजेस को रोटेट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से अपने पेजेस को रोटेट भी कर सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर आपको किसी भी तरह का पीडीएफ फॉर्म क्रिएट करना है तो इसके लिए आप प्रिपेयर फॉर्म में आएंगे और यहाँ से आप ये सभी टूल यूज़ करके अपना पीडीएफ फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। पीडीएफ फाइल को एडिट करना चाहें तो एडिट पीडीएफ में आइए और आप यहाँ से अपनी पीडीएफ फाइल को आसानी से एडिट कर सकते हैं। जैसे कि मान के चलिए इस हेडिंग को हम मॉडिफाई करना चाहते हैं तो इसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पर आप जो भी टेक्स्ट लिखना चाहते हैं आप अपना वो टेक्स्ट लिख सकते हैं, ठीक है। बाकी आपको टेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। इसके बाद अगर आप अपनी पीडीएफ फाइल में किसी भी तरह की इमेज इंसर्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आप इमेज पे क्लिक करिए, अपनी पीडीएफ फाइल में कहीं पर भी क्लिक करिए, आप अपनी इमेज को सिलेक्ट करिए, ओपन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपकी जो इमेज है वो इंसर्ट हो जाएगी। इमेज को छोटा या बड़ा करना है तो यहाँ पर आपको ये डॉट्स मिल जाते हैं, इन डॉट्स की मदद से आप अपनी इमेज को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप अपने किसी भी टेक्स्ट को लिंक करना चाहते हैं अपनी वेबसाइट से तो इसके लिए आपको यहाँ लिंक का ऑप्शन मिल जाता है। इसके बाद आप अपने टेक्स्ट का सिलेक्शन करेंगे जिसे आप लिंक करना चाहते हैं। इसके बाद लिंक टू वेब पे क्लिक करिए, यहाँ पर आपका जो यूआरएल है उस यूआरएल को आप यहाँ पेस्ट कर देंगे। इसके बाद अगर आप यहाँ रीडर में आएंगे और इस टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो आपकी वेबसाइट है उसको ओपन करने का पॉपअप आ जाएगा। अगर आप ओपन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो वेबसाइट है ये ओपन हो जाएगी। बाकी दोस्तों अगर आप अपनी पीडीएफ फाइल में किसी भी तरह के टेक्स्ट को हाईलाइट करना चाहते हैं या कमेंट इंसर्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आप यहाँ कमेंट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर टेक्स्ट को हाईलाइट करने का, स्ट्राइक थ्रू अप्लाई करने का, अंडरलाइन या टेक्स्ट इंसर्ट करने का, कमेंट इंसर्ट करने का, ये सभी ऑप्शन मिल जाते हैं। बाकी स्टैम्प लगानी चाहते हैं तो आप यहाँ से स्टैम्प भी लगा सकते हैं। सिग्नेचर इंसर्ट करना चाहें तो आप यहाँ से सिग्नेचर भी इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मान के चलिए हम टेक्स्ट को हाईलाइट करना चाहते हैं तो हम हाईलाइटर पे क्लिक करेंगे। इसके बाद अपने टेक्स्ट का सिलेक्शन करेंगे जिसे हम हाईलाइट करना चाहते हैं। स्ट्राइक थ्रू अप्लाई करना है तो आप सिंपली स्ट्राइक थ्रू पे क्लिक करिए, अपने टेक्स्ट का सिलेक्शन करिए और आपका जो टेक्स्ट है उसमें स्ट्राइक थ्रू अप्लाई हो जाएगा। तो कुछ इस तरह दोस्तों आप UPDF का यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए।